हेलो फ्रेंस स्वागत है आप सभी का मेरी चैनल पर फ्रेंस ये आपको ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीचे टैंक यू तो फ्रेंस आज मैं आपको गैरेंटी देता हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने घर के लिए color select करने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी और आप आपके घर के लिए सबसे बढ़िया color select आसानी से कर सकोगे तो आएए चलते तो सबसे पहले मेरी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीचे फ्रेंस तो जैसे कि आपको पता है हमारे घर के इंटिरियर के लिए सबसे इंपोर्टेंट है रूम का कलर जैसे कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं मैं इस वीडियो में सबसे बड़या कलर के डिजाइन्स लेकर आया हूँ इसमें जो भी हर एक डिजाइन से वो एक से एक वेडिया कलर के डिजाइन से जो कि एक लेटेश ट्रेंडिंग वाले कलर से और जब हम घर के लिए कलर चॉइस ले करते हैं तो डेफिनिटली ये हर एक के परस्नालिटी के उपर डिपेंड होती है उसे किस टाइप की कलर पसंद आती है तो दोस्तो जब भी आप कलर चॉइस करते हो तो आपको जो कलर करनी है उससे ज़्यादा ये इंपोर्टेंट होती है कि आप कौन से टाइप के कलर ना लगवाए क्योंकि घर एक ऐसी जगह है जहां पर दोस्तो जब आप काम करके ठक कर घर पे आते हो आप घर पे आके रिलेक्स करना चाहते हो घर का एट्मोस्फिर जो वाम है काम है यानि कि घर पर आने के बाद शांती होनी चाहिए तो इसमें जो कलर है वो ज्यादा इंपोर्टेंट अगर आप डल कलर लगवाएंगे या उबडखाबड वाले कलर लगवाएंगे तो ऐसे वक्त में आप बहार से आने के बाद आपका दिमाग पहले से ही गरम होता है और घर पे आने के बाद आपका दिमाग और भी ज्यादा गरम हो जाएगा वैसे वक्त में आप जो भी है गर के लिए color choice करते समय, किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, आपको कौन से room के लिए कौन सा color अच्छा रहेगा और किन color को avoid करना चाहिए, यह जानना बहुत ज़रूरी है, इसलिए इस वीडियो पर मैंने आप देख सकते हो, अच्छा से अच्छा colors के designs लेकर आया हूँ, इसमें जो भी colors है, वो latest color के साथ है, यह difference अगर यदि आपको इसमें कोई confused है, तो आप मुझे comment box में पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा कि आपकी सारे सावलों का जवाब दे सको, और हमारा घर का color जो है, उसमें सबसा अच्छा point यह है, कि अगर आपको color करने के बाद पसंद नहीं आया, तो अगर आप आगे जाकर भी आप change कर सकते हो, definitely आपको थोड़ा पैसा करना पड़ेगा, लेकिन आप उसको change कर सकते हो, आपके according के हिसाब से, आप ज़्यादतर hall में या drawing room में, half white, hulkे नीले, हरे जैसे पीले, नरम, टोन, चुन सकते हो कि, कि यह स्तानों को उजवल और अधिक आकरशक बनाते, गर के सही रंग के मिलान के लिए आप अपनी छटों के दिवारों को समान रंग में रंगो, यदि आपकी छट के उचाई कम है, तो आप अपनी छट को अपनी दिवारों के समान, same to same रंगे, आप इसके लिए हलके shades या सफेद रंग का चैन कर सकते हैं, वही रंग योजना आपकी दिवारों और छट के बीच की रेकाओ को दुदला कर देगे, जिसे की कमरे लंबे और विशाल दिखेंगे, आप छट के ऐसे रंग भी चुन सकते हैं, जो आप दिवार के रंगों से हलके हो, उधारन के लिए यदि आप पास क्रिम रंग का दिवार है, तो आप फरनिचर के अनुसार घर के रंग के मिलान के लिए रंग टै करें, तो फरनिचर घर का रंग विशशकार इंपोर्टन टै करने में महत्पुर्ण भूमिका निवाती है, इसलिए यदि आप अपने घर का रंग दोबारा करा रहे हो, तो आप अपने फरनिचर पर ध्यान जर एक सेट आप तयार कर सकेंगे और लाइट कलर्स होते हैं जिसके वज़े से आपका रूम भी बड़ा दिखने लगता है और ज्यादा तर आजकल लाइट कलर्स ही यूज होते तो फ्रेंच जब भी आप कलर कराओगे तो मेरा सजेशन यह है कि आप लाइट कलर्स में जाहिए वह बेस्ट ऑप्शन रहेगा अगर आप डल कलर लगाएंगे तो फिर आपको अगर आप डार्क कलर कराना चाहते हो तो एक दिवार पर आप कर रहें जैसे कि तिन दिवार पर जो हमारे लेफ्ट और राइट साइड और आम जहां पर पीछे साइड बैठते हैं उसको लाइट कलर कराई और जो सामने जो हमारा सेंटर जहां पर टीवी और वगेगर जहां पर हमारे टीवी टेबल कैबिनेट लगे रहे थी होँआ पर डार्क कलर यूज कर सकते हो तो उसके लिए आपको अलग से आपका रूम का कलर जो है वो अलग से कैबिनेट के अधर अलग कलर है बाकी त्यमनदीवार पर अलग कलर से या अप सेम कलर के भी जा सकते हो अगर सेम कलर पर जाना है तो आप लाइट कलर में जाए यह जादा यूज मत करना क्योंकि हमारा जो डार्क कलर जो है वो मूड अफ भी हो जाएगा और उसके वज़से घर अंदेर अंदेर लगेगा और जैसे अगर आप बाहर पहले अप काम करके थके वह आएंगे और घर पर आने गावद वैसे कलर से एकदम डल जैसा तो आपका भी मन और बुरा लगने लगेगा तो अब जब भी घर पे कलर कर आते हो तो इसमें देखिए मैंने ज्यादा तर 80-85 परसंट लाइट कलर के ओप्शन दिखाए हैं इसमें कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछे मैं कोशिश करूँगा कि आपके सारे सवालो ज़का जब दो को ज्यादा तर अभी इसमें जो वीडियो में कलर से वो ट्रेंडिंग वाली कलर से जैसे के होब हुए मृटि एक हब्रेट ब्लीउ लाइट कहrett 창 McNlich के अमग्स कलर Śबीस काइब्लीउ हाफ वothes को या डार्क ब्लीउवेद हाफ या गरें औरेंज औरेंज भी कच्छा बेस्ट कलर है आप उसको एक ही दिवार पर लगाए औरेंज कलर आप लगाना चाहते हो तो बाकि तिन जो साइड वाले दिवार से उन पर आप हाफ वाइट लगाए तो फ्रेंज यदि मेरे वीडियो पसंद आती है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए क्योंकि मैं आगे भी इस तरह की वीडियो आपके लिए लाते रहूंगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए थैंक्यू